हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सबका nikunj boutique में। Full Gher palazzo के साथ कमीज बनाएंगे और ये मैंने इस तरह से सीक्वेंस वर्क में जो है कपड़ा लिया है और ये क्रेप फैब्रिक है और ये दूसरा वाला कमीज जो है जॉर्जेट फैब्रिक है। ये हमने लाइनिंग ली है, तो तीन तरह का हमने इसमें कपड़ा इस्तेमाल किया है। साढ़े चार मीटर जो है लाइनिंग है और सबसे पहले हम कमीज वाला हिस्सा अलग कर लेंगे लाइनिंग में से। तो इस तरह से जितनी आपने लेंथ तैयार करनी है उतना टोटल कपड़ा डबल करके और मैं इसको अलग कर लूँगी। करीब थर्टी नाइन या फोर्टी के आसपास जो है कमीज़ तैयार करूँगी, तो इतना ही मैंने सेम एग्जैक्ट इतना डबल करके कपड़ा ले लिया है और बचे हुए कपड़े को हम प्लाजो के में इस्तेमाल करेंगे लाइनिंग में। और इस तरह से डबल करने के बाद जिस जितना आपका हिप एरिया है उसमें दो इंच ऐड करके मैं इस कपड़े को डबल फोल्ड ले लिया है और इसको इस तरह से जितना आपने जैसे हिप तैयार करना है उसमें दो इंच ऐड कर दिया और फिर इसको फोर फोल्ड कर दिया। लंबाई के बल पहले फोल्ड किया था, फिर अब चौड़ाई जितनी हमारी हिप है उसमें दो इंच ऐड करके इस तरह से फोल्ड कर लिया है। तो ये हमारा कमीज वाला हिस्सा हमारा आगे का और पीछे का इस तरह से कट हो जाएगा। तो अब हम पूरा इसको टोटल ऊपर से नीचे तक चेक कर लेंगे। तो करीब ये ग्यारह इंच मैंने लिया है, नौ इंच के आसपास मैं हिप राउंड तैयार करूँगी। तो सबसे पहले यहाँ हम तीरा लेंगे। पीछे की नेक जो है बहुत छोटी बनानी है, तो आप शोल्डर जो है ज़्यादा लेंगे। जो तीरे का हिस्सा है वो सात इंच में लूँगी यहाँ से तीरा, और करीब साढ़े सात जो है आर्म होल लूँगी। अगर आप नेक डीप बना रहे हैं तो तीरा आप अपने अकॉर्डिंग लें। मैं इसमें नेक जो है पीछे वाली बिल्कुल छोटी बनाऊंगी, तो तीरा जो है मैंने ज़्यादा रखा है। साढ़े आठ के आसपास जो है मैं बस्ट एरिया तैयार करूंगी, तो साढ़े दस हमारा टोटल हो जाएगा। साढ़े आठ जो है फिटिंग का मार्क है। और शोल्डर से मैंने चौदह इंच नीचे कमर का लगाया है और आर्म होल से साढ़े चौदह इंच नीचे डीप जो है हिप का लगाऊंगी। तो देखिए इसमें अपने अपने एक अलग तरीका होता है। जैसे अब मैं चौदह इंच यहाँ से ले रही हूँ, तो आप इस तरह से भी ले सकते हैं, ऊपर से चौदह इंच नीचे और फिर यहाँ से साढ़े चौदह इंच। और कमर राउंड जो है वो तैयार करूँगी आठ इंच के आसपास, साढ़े सात के आसपास होगा लगभग। तो इसमें मैं एक्स्ट्रा ही रख रही हूँ, दो इंच और ऐड कर दिया मैंने इसमें, दस इंच के आसपास ले लिया है कमर। cutting जो रहेगी नौ इंच हमारा हिप राउंड रहेगा और दो इंच और इसमें ऐड कर दिया नौ इंच के बाद, तो ग्यारह इंच हो गया टोटल। आर्म होल की शेप डाल देंगे और आधा इंच के करीब आसपास जो रहेगा शोल्डर को डाउन करूँगी, आधे से पौने इंच के आसपास, और इस तरह से इसको कमीज को कट कर लेंगे।
और छोटे छोटे कट लगा लेंगे जहाँ पे हमारी कमर और हिप रहेगा। और नीचे से एक जैसा कर देंगे कपड़े को, ऊपर नीचे था उसको हटा दिया है। अब हमने कमीज वाला हिस्सा लेना है, इसको भी मैंने इस तरह से डबल कर लिया है लंबाई के बल। और फिर इसको इस तरह से फोर फोल्ड ले लिया है। और ध्यान रहे कि जो बंद वाला हिस्सा है वो मेरी तरफ है इस तरह से। और सेम हमने जितना लाइनिंग वाला फैब्रिक को कट किया है, ग्यारह इंच फोल्ड किया था, तो इसको भी हम ग्यारह इंच के आसपास फोल्ड करेंगे। ऊपर से नीचे तक पूरा चेक कर लेंगे अच्छे से और एकदम एग्जैक्ट इसको फिक्स करके इस तरह से रख देंगे। हमारे नीचे से चारों हिस्से एक जैसे आने चाहिए, तो उसको पूरा अच्छे से चेक करेंगे। और इस तरह से ऊपर रखते हुए इसको हमने कट कर लेना है। और लाइनिंग में हमने एक्स्ट्रा फोल्ड के लिए नहीं रखा था, इसमें नीचे हमने फोल्ड के लिए कपड़ा रखना है ढाई के, ढाई इंच के आसपास। और इस तरह से कमीज वाला हमारा हिस्सा कट गया है। अब हमने स्लीव्स को कट करना है, तो इस बचे हुए फैब्रिक को फोर फोल्ड कर देंगे। फोर फोल्ड रखने के बाद हमने बंद वाला हिस्सा ऊपर की तरफ है और इस तरह से हमने टोटल लेंथ लेनी है और चौड़ाई जो है नौ इंच के आसपास रख रही हूँ। और नीचे से तीन इंच, साढ़े तीन इंच के आसपास, साढ़े तीन मैंने इसमें लिया है। और आर्म होल की कटिंग कर देंगे, गोलाई जो रहती है। और पंद्रह इंच तैयार करूँगी तो दो इंच मैंने इसमें एक्स्ट्रा ले लिया है, टोटल सत्रह इंच लिया है। और जो आगे से मोहरी तैयार करूँगी वो पाँच इंच है और दो इंच इसमें और ऐड कर दिया। मार्जिन के लिए आप डेढ़ इंच भी रख सकते हैं और करीब दो इंच मैं इसमें एक्स्ट्रा रखती हूँ। अब इस तरह से हमने स्लीव्स को कट कर लेना है। इसके बाद हम तैयार करेंगे circular Palazzo. उसके लिए इस तरह से मैंने ये क्रेप फैब्रिक लिया है, ये ढाई मीटर के आसपास क्रेप फैब्रिक है। और पहले हम मेन फैब्रिक जो है क्रेप हमारा उसको कट करेंगे, उसके बाद मैं लाइनिंग कट करूँगी। इसको डबल फोल्ड करके इस तरह से ट्रायंगुलर हमने इसको रखना है। आप इसकी सेपरेट वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे एक इसकी मैंने दो वीडियो ऑलरेडी डाली हुई हैं, तो वो भी वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। हमने ऊपर से इस तरह से हिप का जो मेज़रमेंट लिया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ से ये हमारा फोर फोल्ड कपड़ा हो गया है। तो हिप का चौथा हिस्सा हमारा नौ इंच है। इस तरह मैं पहले ग्यारह इंच लंबाई के बल इस तरह चेक करूँगी कि मेरा इस तरह टोटल मैं दस इंच ले रही हूँ यहाँ से।
नौ इंच हमारी हिप है तो दस इंच में करीब इस तरह से यहाँ से लूँगी। यहाँ पे मार्क लगा लेंगे, दोनों तरफ एक जैसा होना चाहिए। चौदह इंच पे करीब ये आ रहा है तो दोनों तरफ चौदह इंच होना चाहिए। और इसको इस तरह गोलाई में कर लेंगे, कभी भी सीधा हमने इस तरह मार्क नहीं लगाना है। यहाँ पे इस तरह गोलाई करते हुए चेक कर लेंगे कि दस इंच आ रहा है कि नहीं। दस से साढ़े दस इंच आप ले सकते हैं, एक इंच जो है काफ़ी रहेगा क्योंकि ये सर्कुलर में है। इस तरह से हमने रखा है तो कपड़ा जो है बढ़ जाता है, उरे भी हमारा ये कपड़ा हो जाता है। अब हमने यहाँ से लेंथ चेक करनी है। ऊपर से हमने एक इंच छोड़ देना है, एक इंच बाहर निकाल के फिर हम लेंथ हमारी चेक करेंगे। थर्टी फाइव तैयार करना है तो मैं थर्टी सिक्स ले रही हूँ। सिर्फ मैं इसमें एक इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ। नीचे की तरफ हमने बिल्कुल पतला फोल्ड करना है। ये कपड़ा हमारा उरे भी है, ट्रायंगल में हमने इसको इस तरह से रखा है तो ये ज़्यादा मोटा जो है फोल्ड होगा ही नहीं। तो इस तरह से एक ही इंच हमने एक्स्ट्रा लेना है। ऊपर एक तरफ एक इंच जो है ऊपर निकाल देंगे और एक इंच एक्स्ट्रा जो लेंगे वो रखना है। तो इस तरह से थर्टी सिक्स इंच पे हम सब जगह गोलाई थोड़ा थोड़ा हिस्सा करके इस तरह से थर्टी सिक्स इंच पे निशान लगाएंगे। इस तरह मार्क लग गया है। दोबारा आप इस तरह चेक कर सकते हैं इसको अच्छे से रख के, और फिर हम इसको कट कर देंगे। बराबर रखेंगे और फिर इसको कट कर लेंगे। जहाँ से हमारा कपड़ा कम है वहाँ पे हम जॉइंट लगाएंगे, वो मैं बाद में बता दूँगी आपको कि किस तरह से लगाएंगे। ऊपर वाला भी इस तरह से कट कर लिया है, तो ये हमारा कट के तैयार हो गया है। अब हमने आसन लेना है, पूरा चेक कर लिया, cutting होने के बाद भी बिल्कुल परफेक्ट है। अब हमने आसन लेना है, तो इस तरह से आसन जो है मैं ग्यारह इंच पे ले रही हूँ और यहाँ से ढाई इंच जो है आपने आसन की जो चौड़ाई होगी वो ढाई इंच लेना है और ऊपर बिल्कुल सीधा मिला देना है। यहाँ पे हमने मार्जिन नहीं रखना है और इस तरह से इसका आसन कट कर लेंगे। circular Palazzo हमारा रेडी है cutting होके। और अब हमने जो यहाँ पे कपड़ा कम हो गया था उसको जॉइंट के लिए कपड़ा कट करना है उसके जॉइंट के लिए, तो ये कपड़ा यहाँ से इस तरह रखेंगे और जितना हमें चाहिए थोड़ा सा ऊपर करके मैंने रखा है ताकि जो सिलाई में मार्जिन जाना है वो चला जाएगा और एग्जैक्ट हमारा ये जॉइंट होने के बाद एग्जैक्ट आ जाएगा।
अब हमने इसकी लाइनिंग कट करनी है और ऊपर से जो हम बेल्ट लगाएँगे वो कट करेंगे पहले, लाइनिंग बाद में। इस तरह से फोर फोल्ड ये हमारा कपड़ा हो गया है और ये ढाई इंच जो है बेल्ट होनी चाहिए इस तरह से। तो ये हमारी देखिए खुल के इस तरह से बेल्ट लग जाएगी। अब हम चलिए पहले कमीज़ तैयार कर लेते हैं। कमीज़ की नेक तैयार करेंगे तो मैं इस तरह से तीन इंच जो है चौड़ाई ले रही हूँ कमीज़ की। बहुत ही सिंपल नेक तैयार करूँगी और चार इंच यहाँ से लेंगे और इसको राउंड शेप दे देंगे और छोटा सा नीचे वी कट लगाऊँगी और इस तरह से हम नेक को कट कर लेंगे। बोट नेक है ये हमारी, सिंपल बोट नेक बना रही हूँ। और ये हमारी इस तरह से इसको कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लिया है और एक्स्ट्रा जो कपड़ा मैंने बिल्कुल आधा इंच रखा था उसको इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया गले के ऊपर इस तरह स्टिच करके। अब एक्स्ट्रा जो ऊपर कपड़ा है उसको हटा देंगे और इसको फोल्ड करके जो है बीच का जो है हमने इसमें एक कट लगा देना है सेंटर। और अब हमने जो कमीज़ है, कमीज़ के नीचे लाइनिंग जो कट की थी उसको रखेंगे और इस तरह से मोटा बखिया लगाते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। आगे और पीछे के दोनों पार्ट में हमने इसी तरह से मशीन से जो है कच्चा कर लेना है ताकि जो लाइनिंग है और मेन फैब्रिक है जो अपनी जगह पे फिक्स रहे। अब मैंने नीचे से जो है इसको फोल्ड करना है लाइनिंग वाले कपड़े को, तो इस तरह से एक से डेढ़ इंच का फोल्ड इस तरह लगा दिया है और स्टिच लगा दिया इसके ऊपर। अब हमने नेक तैयार करना है तो नेक इस तरह से कमीज में भी सेंटर कट लगा हुआ है और गले में भी, और इस तरह से रख के इसके ऊपर इसको स्टिच कर लेंगे। बिल्कुल किनारे किनारे से सिलाई लगाएंगे, बुकरम के ऊपर सिलाई नहीं लगानी है। और ये हमारा सामने का नेक जो है स्टिच हो गया है। अब इसमें जो एक्स्ट्रा अंदर की तरफ फैब्रिक है इसको कट करेंगे और छोटे छोटे कट भी लगाएंगे, जहाँ पे गोलाई है और कट है वहाँ पे छोटे छोटे कट लगा देंगे और इसको इस तरह से पलट लेंगे। पलटने के बाद बिल्कुल किनारे की सिलाई मैं इस तरह से इसके ऊपर एक लगा दूंगी ताकि ये फिक्स हो जाए। सामने का तैयार है हमारा। अब हम बैक वाला गला कट करेंगे और उसको तैयार करेंगे। उससे पहले इसकी आगे की कटिंग कर देती हूँ मैं।
आगे की कटिंग जो है हमारी आर्म होल की नहीं हुई थी तो पौना इंच के आसपास मैंने इस तरह से आगे की कटिंग कर दी है। तो ये हमारा सामने का पार्ट है। अब बैक पार्ट लेंगे और इसको अच्छे से रख के बैक पार्ट जो गला है वो कट करेंगे। तीन इंच पे निशान लगाएँगे और गहराई भी मैं करीब साढ़े तीन इंच ही ले रही हूँ इसकी। तो इस तरह से इसको कट कर लेंगे। इसके ऊपर मैं उरेबी पट्टी लगाऊँगी। इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो रहा था कपड़ा तो ये साइड से कट कर दिया और इसको इस तरह रखेंगे नॉर्मली। और ये मैंने उरेबी पट्टी कट कर ली थी लाइनिंग वाले फैब्रिक की और इसके ऊपर रखेंगे और इसको इस तरह से एक पैर की सिलाई लगाते हुए इसको सिल लेंगे। अब पट्टी को पलट के पट्टी की तरफ ही हमने मार्जिन कर दिया है और इस तरह से एक सिलाई लगा दी है ताकि जब हम पट्टी में तुरपाई करें तो बहुत ही आसानी से और फिनिशिंग के साथ हमारी तुरपाई हो जाए। ये हमारा बैक पार्ट हो गया। अब दोनों को जॉइंट करेंगे शोल्डर से शोल्डर को इस तरह से रखेंगे और जो बैक वाला पार्ट है हमारा गला है उसको इसके ऊपर आगे वाले के ऊपर टर्न कर देंगे और सिलाई लगा देंगे। हल्की सी कंधों पे मैंने एक्स्ट्रा तिरछी सिलाई लगाई है। आप चाहें तो कटिंग में इसको तिरछा कट कर लें या सिलाई में, मैंने थोड़ा सा सिलाई में इसको तिरछा cutting किया है। अब हमने अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग इस पे निशान लगा लेने हैं और ये बाजू है हमारी, बाजू को लाइनिंग के साथ अटैच करेंगे। इसमें सीक्वेंस लगे हुए हैं तो इसलिए मैं इसमें लाइनिंग लगा रही हूँ। अदरवाइज़ आप ज़रूरी नहीं है कि कमीज़ की जो बाजू है उसमें भी आप लाइनिंग लगाएँ। तो इसमें थोड़ा चुभने का इशू था तो इसलिए मैंने इसमें लाइनिंग जो है लगाई है। कच्चा कर लिया है और आगे से फोल्ड कर लिया है और चेक करेंगे पंद्रह इंच की तैयार करनी है मेरे को बाजू तो रेडी है ये पंद्रह इंच की। फिटिंग का निशान लगा लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग आपकी जो फिटिंग है उसके अकॉर्डिंग निशान लगा लीजिए और इस तरह से निशान के ऊपर स्टिच कर देंगे। और एक एक्स्ट्रा सिलाई मैं हमेशा लगाती हूँ तो एक सिलाई आप एक पैर का मार्जिन रखते हुए दूसरी सिलाई भी आपने फिटिंग के साथ साथ लगानी होती है तो वो ज़रूर लगाएँ। फिटिंग तैयार है। अब हमने स्लीव्स को लेना है। स्लीव्स पे भी जो फिटिंग का निशान है वो लगा दिया है और इसको सिल देंगे। सिलने के बाद दोनों स्लीव्स को सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद हम कमीज़ में इसको अंदर डाल के इस तरह से चेक कर लेंगे कि आपका परफेक्ट जो है आ रहा है कि नहीं। कम ज़्यादा हो तो आप इसको सिलाई को एडजस्ट कर लें और इस तरह से ये देखिए मैं इसको रखूँगी अंदर की तरफ और जॉइंट से जॉइंट मिलाते हुए बिल्कुल इसको स्टिच कर देंगे।
थोड़ा सा स्पीड में दिखा रही हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती तो इसलिए थोड़ा फास्ट रखा है वीडियो को। और इस तरह से बाजू हम लगा देंगे। दोनों स्लीव्स को इसी तरह से हमने लगा लेना है। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट आई है जॉइंट से जॉइंट और शोल्डर भी एकदम अच्छे से ये देखिए आया है। दोनों स्लीव्स को इस तरह से हमने जॉइंट कर लिया है और नेक भी बहुत ही प्यारा बना है। नीचे जो हमने एक्स्ट्रा मार्जिन रखा था रखा था ढाई इंच, उतना हम फोल्ड करेंगे, दो से ढाई इंच जितना भी आप रखें, उसको इस तरह से मोटा बखिया लगा के फोल्ड कर देंगे। सबसे पहले हमने नीचे से घेरा फोल्ड किया है और फिर हम बाद में साइड वाला पोर्शन इसका इस तरह से फोल्ड करेंगे। जब भी हम कमीज फोल्ड करते हैं नीचे से तो बिल्कुल हल्के हाथों से हमने इसको फोल्ड करना है, बिल्कुल भी खींचना नहीं है कहीं से भी। दोनों तरफ हमने इसको इस तरह से फोल्ड करना है मोटा बखिया लगा के। लाइनिंग और जो मेन फैब्रिक है वो बराबर आए और इस तरह से इसको पूरे को हमने दोनों तरफ फोल्ड कर दिया है। अब हमने जो प्लाजो कट किया था, ये देखिए ये आसन है और नीचे से जो कपड़ा कम था यहाँ पे जॉइंट हमने एक्स्ट्रा कपड़ा कट किया था जॉइंट के लिए, तो उसको इस तरह जॉइंट लगा देंगे। एक पे मैंने पिन लगा दी है और दूसरे वाले को इस तरह से पकड़ के स्टिच लगा दूंगी। दोनों तरफ के पार्ट को इस तरह से सिल देंगे और ये जॉइंट लगा देंगे। दोनों जॉइंट हमारे ये लग चुके हैं। ये देखिए अब हमने जॉइंट इस तरह से लगा दिया है, ये देखिए नीचे की तरफ। और अब अब हमने इसकी जो लाइनिंग थी वो कट नहीं की थी, तो लाइनिंग को कट करेंगे। इस तरह से ढाई मीटर कपड़ा मैंने लाइनिंग का लिया है और इसको डबल फोल्ड रखा और फिर इस तरह से ट्रायंगुलर फोल्ड कर दिया है। समोसा स्टाइल में मैंने इसको इस तरह से फोल्ड किया है। आप चाहें तो कपड़े को लाइनिंग वाले को नीचे रख के फिर उसको मेन फैब्रिक जो प्लाजो है उसको ऊपर रख के भी कट कर सकते हैं। तो मैंने नॉर्मली इसके ऊपर इस तरह से लाइनिंग रख दी और इस तरह मार्क लगा दिए हैं। अब ये देखिए यहाँ पे इस तरह से सेम नीचे की तरफ हमारा ये प्लाजो है, तो नीचे वाले हिस्से को हटा देंगे। तो ये देखिए मैंने जो है मेन फैब्रिक से पाँच इंच जो है लाइनिंग छोटी कट की है, तो आप तीन से चार इंच रख सकते हैं, लेकिन मैंने इसको पाँच इंच छोटा रखा है जो काफ़ी है। और इस तरह से इसको कट कर लेंगे। नीचे वाले पार्ट को हटा देते हैं और इसको कट कर लेंगे।
आप विदाउट लाइनिंग बना रहे हैं तो नॉर्मली आप बना ही सकते हैं। अगर आप लाइनिंग वाला बना रहे हैं तो इस तरह से लाइनिंग को कट कर लेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा कपड़ा कम है तो हम बाद में जॉइंट लगाएँगे। और साइड से एक जॉइंट था ये, इसको कट कर लिया है। अब जो बचा हुआ कपड़ा है उसमें से इस तरह से कपड़े को रखेंगे और ये जॉइंट वाला हिस्सा हम कट कर लेंगे। तो ये दो पार्ट में हमारा जॉइंट होगा। तो चलिए अब हम इसको जॉइंट करते हैं। इस तरह से ये हमारा जॉइंट लग गया है दोनों तरफ। और अब हम लाइनिंग के ऊपर मेन फैब्रिक है जो क्रेप वाला उसको रखेंगे। और अब हमने दो पार्ट लग, रख लिए हैं और दो पार्ट और हम रखेंगे इस तरह से। और सबसे पहले हम ये देखिए, ये ऊपर बेल्ट वाला हिस्सा है और ये आसन वाला हिस्सा है। तो यहाँ से हम आसन को इस तरह से स्टिच करेंगे। आप चाहें तो लाइनिंग और मेन फैब्रिक को पहले कच्चा कर लें। तो मैं नॉर्मली इसी तरह से बना रही हूँ, इसके ऊपर मैंने कच्चा नहीं किया है। और सबसे पहले हमने आसन को स्टिच करना है। डबल स्टिच करेंगे आसन को। अब दूसरी तरफ हमारा आसन है, यहाँ से भी हम इसको स्टिच कर देंगे। तो इसमें थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा है तो उसको बाहर निकाल दें, बाद में हम इसको कट कर देंगे और इस तरह से पकड़ के इसको सिल देंगे। दोनों आसन हमने सबसे पहले जो है आसन को स्टिच करना है, उसके बाद हमने ऊपर बेल्ट तैयार करनी है। तो इसमें जो एक्स्ट्रा फैब्रिक हो गया था उसको हटा देंगे कट करके। और ये देखिए, ये ऊपर की हमारी बेल्ट तैयार है। तो बेल्ट को बनाने के लिए इस तरह से हम कपड़े को रखेंगे और ये बेल्ट वाला जो कपड़ा कट किया था उसको ले लेंगे और इस तरह से हम कपड़े को थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखेंगे। जॉइंट से एक्स्ट्रा मैंने आधा इंच आगे की तरफ रखा है कपड़े को और इस तरह से इसको स्टिच करते हुए हमने एक पैर की सिलाई जो है, एक पैर का गैप छोड़ते हुए सिलाई की है। जहाँ पे हमने स्टार्ट किया था वहाँ तक इसको इस तरह से सिलते हुए लाना है कपड़े को।
थोड़ा सा कपड़ा कम बेल्ट वाला जो है कम हो गया था तो उसमें मैंने थोड़ा जॉइंट लगाया है। तो इस तरह से देखिए यहाँ तक जॉइंट तक लाएंगे और इसको हटा देते हैं। अब अब हमने कपड़े को बाहर की तरफ ऐसे ऊपर की तरफ निकालेंगे और यहाँ पे जो बेल्ट वाला कपड़ा जॉइंट किया था उसको आगे से इस तरह से सिल के जॉइंट कर देंगे। ये देखिए इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा है कपड़ा, जो जॉइंट किया था वो लंबा हो रहा था, इसको कट कर दिया और यहाँ से भी थोड़ा कपड़ा एक्स्ट्रा है तो इसको भी हटा देंगे। अब हमने जो एक्स्ट्रा ऊपर बेल्ट के लिए कपड़ा लगाया था उसको फोल्ड कर देंगे और उतना ही फोल्ड करेंगे जितना देखिए यहाँ पे मैंने इसमें इलास्टिक भी इंसर्ट करना है तो इलास्टिक को डाल दिया है और एक सिलाई इलास्टिक के ऊपर लगाई है ताकि ये यहाँ पे फिक्स रहे। और जो अब फोल्ड करके कपड़ा फोल्ड कर रही हैं, सिलाई के ऊपर ही मैंने इसको फोल्ड किया है, प्लाजो के ऊपर फोल्ड नहीं किया है। जितना हमने डबल फोल्ड इसी तरह से कर दिया है, जो सिलाई लगाई थी जॉइंट वाली उसी के ऊपर इसको लगाया है। और लास्टिक को जो है स्टिच में नहीं लेना है क्योंकि बाद में इलास्टिक को हम खींच के एडजस्ट करके जितनी कमर है उसके हिसाब से एडजस्ट करेंगे। तो अभी हमने सिर्फ लाइनिंग वाल जो ऊपर हमने बेल्ट वाला कपड़ा लगाया है उसी को स्टिच किया है। अब हम लास्टिक को खींच के कमर से पाँच से छः इंच, जैसे आपकी छत्तीस इंच कमर है तो तीस इंच जो है मैं इसको रखूँगी। तो इस तरह से लास्टिक जो थोड़ा सा और एक्स्ट्रा हमने इसमें रखना है तो थोड़ा सा ज़्यादा मैंने इसको खींच लिया था तो एक्स्ट्रा इसको रख रही हूँ इस तरह से। और जो सिलाई लगाई थी ना वो हम अब हटा देंगे, इस सिलाई को हटा देंगे और फिर हम दोनों लास्टिक को इस तरह से पकड़ के चेक करेंगे। तो छत्तीस कमर है तो यहाँ से हम पंद्रह इंच जो है इसको ले लेंगे, हाफ हो जाएगा, जैसे तीस इंच हम इसका कमर राउंड ले लेंगे। अब दोनों को स्टिच करेंगे यहाँ से इलास्टिक को, एंड पॉइंट जो है वहाँ पे हम स्टिच लगा देंगे और जो एक्स्ट्रा इलास्टिक है उसको कट करके हटा देंगे। इस तरह से अब यहाँ पे जो खुला वाला हिस्सा है बेल्ट का उसको स्टिच कर देंगे इस तरह फोल्ड करके कपड़े को और इस तरह से इसको स्टिच कर देंगे। अब हमने इसको स्ट्रेच करना है, अच्छे से स्ट्रेच करके और सेंटर में जो है सिलाई लगा देंगे और नीचे की तरफ भी हमने फोल्ड कर देना है। ये जैसे लाइनिंग वाला हिस्सा है और मेन फैब्रिक है उनको बिल्कुल पतला पतला फोल्ड कर देंगे। तो ये मैं नीचे से फोल्ड कर रही हूँ जो मेन फैब्रिक है उसको बिल्कुल किनारे पे हमने इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए इसको स्टिच कर लेना है। दोनों पैर को इसी तरह से स्टिच कर लेंगे।
सेम इसी तरह से लाइनिंग वाले फैब्रिक को भी, भी बिल्कुल पतला बारीक हमने फोल्ड कर लेना है। फोल्ड होने के बाद जो है इस तरह से हम इसकी जो राउंड सिलाई है अंदर से आसन के नीचे वाली पैरों की जो सिलाई है वो लगा देंगे और जो लाइनिंग हमने पाँच इंच ऊपर रखी थी तो इस तरह से लाइनिंग को भी इसके साथ स्टिच कर देंगे। बिल्कुल बराबर रखेंगे, ऊपर तक चेक कर लेंगे दोनों पैर को और इस तरह से हम इसको स्टिच करेंगे। ये देखिए, अब ये हमारा आसन वाला हिस्सा है और अब ये दूसरी तरफ आ गए हम और इस तरह से पूरा राउंड सिलाई हमने इसकी लगा लेनी है। तो प्लाजो भी हमारा लगभग रेडी हो गया है। इस तरह से हमने चारों कपड़ों को पकड़ते हुए बराबर हमने स्टिच लगाना है। एंड पॉइंट पे आएंगे, वहाँ पे भी डबल स्टिच करते हुए फिर हमने पूरे टोटल जो सिलाई लगानी है वो डबल करके लगानी है। एक और सिलाई लगा देंगे और जो फाइनल लुक हमारी जो तैयार हुई है वो कुछ इस तरह से हुई है। वियर करने के बाद जो कमीज और circular Palazzo की लुक जो आई है वो कुछ इस तरह से है। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, शेयर व लाइक करना। और आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं और किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।